डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल Jyotish आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 22 December 2022 थर्सडे यानी कि गुरुवार के दैनिक Rashifal के बारे में। एक सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर एक संक्षिप्त सी नजर डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में आज एक बार ओम विष्णवे नमः अवश्य लिख के जाइएगा। पंचांग इस तरह से है। तिथि चतुर्दशी, नक्षत्र रहेगा ज्येष्ठा, योग शूल करण रहेगा विष्टि और वार रहेगा गुरुवार, कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य देवता सेवन टेन ए एम पे उदय होकर अस्त होंगे फाइव थर्टी पी एम पर। चंद्रमा वृश्चिक में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा ज्येष्ठा। सूर्य देवता धनु में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा मूल। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त फाइव ट्वेंटी वन ए एम से सिक्स सिक्सटीन ए एम, अभिजीत मुहूर्त ट्वेल्व पी एम से ट्वेल्व फोर्टी वन पी एम और अमृत काल एट टेन पी एम से नाइन थर्टी सिक्स पी एम। अशुभ मुहूर्त राहु काल वन थर्टी एट पी एम से टू फिफ्टी फाइव पी एम और गुलिक काल नाइन फोर्टी फाइव पी एम से इलेवन थ्री ए एम। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि घर से निकलना है तो एक बार विष्णु चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष बहुत शुभ दिन है, बहुत लाभकारी दिन है क्योंकि भाग्य का साथ मिलेगा, पैसा आ सकता है, नॉलेज गेन करने के लिए अच्छा दिन है, स्किल्स बढ़ाने के लिए अच्छा दिन है और जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। आज भाग्य का जैसा मैंने कहा साथ मिलेगा। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ा कॉन्फिडेंस कम रहेगा। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, आने वाले दिन में भी दिनों में भी कुछ अच्छा हो सकता है, उसका आभास हो जाएगा। लाभकारी दिन है। लव लाइफ, अपने पार्टनर को समझने का प्रयास कीजिएगा। वैवाहिक जीवन ठीक है, शांति बनाकर रखनी है, ये आपके ही हाथ में होगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा अपने आसपास के जो लोग हैं, जो आपके को स्टूडेंट्स हैं, उनके साथ संबंध और अच्छे कीजिए, उनके साथ पढ़िए और अपने आप को आगे बढ़ाइए। सेहत के हिसाब से लिवर के रोग, सर्वाष्टक में आपका सप्तम भाव फिर से आज अत्यंत बली है। दो दिन ठीक ही रहेगा, एक बैलेंस रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है चार, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। टॉरस वृषभ, दिन अच्छा है, बस दिन की शुरुआत में कुछ भी बड़ा कार्य नहीं करना, कुछ भी बड़ा निर्णय नहीं लेना, स्पेशली पैसों के संबंध में। दिन अच्छा है, जीवन आगे बढ़ेगा, बस दिन की शुरुआत बहुत संभल कर करनी है।
एक पूर्णता का भाव आ जाएगा, जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा कार्य बनेंगे। बस जैसा मैं थोड़ा स्ट्रेस से कह रहा हूँ, दिन की शुरुआत थोड़ी नकारात्मक, नकारात्मक नहीं कहूँगा लेकिन सेंसिटिव रहेगी। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं आज, लोगों का साथ भी प्राप्त होगा, कार्य आपके अवश्य बनेंगे, बस शुरुआत अच्छी कीजिएगा, वहाँ पे ध्यान दीजिएगा। करियर के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है। बिजनेस में अप्स एंड डाउन्स आएंगे तो रिस्क नहीं लेना। लव लाइफ, अपने ऊपर भी थोड़ा प्यार दिखाइए, अपने आप को पैम्पर कीजिए, सारा फोकस अपने पार्टनर पर ही मत कीजिए। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, बहुत अच्छा दिन है, चीज़ें आगे बढ़ेंगी। स्टूडेंट्स के लिए तो आज का दिन बहुत सकारात्मक है। जहाँ तक सेहत की बात है, जिनको डायबिटीज़ है थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। सर्वाष्टक में आपका छठा भाव अत्यंत बली है, तो वही दिन की शुरुआत में थोड़ी चिंताएं हो सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। जेमिनाई मिथुन, थोड़े ऑप्शंस खुले रखिए अपने जीवन में, ऐसा नहीं कि एक ही चीज़ के पीछे भागना है। आज आगे बढ़ेंगे लेकिन धैर्यपूर्वक बढ़िएगा, पुरानी चीज़ों पर मत जाइएगा, फैमिली को समय दीजिएगा, उनके साथ समय व्यतीत कीजिएगा, अपने नेचर को समझने का प्रयास कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा दिन है, कुछ इच्छाएं आज पूरी हो सकती हैं। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत अच्छा दिन है, बहुत लाभकारी दिन है, जीवन आगे ही बढ़ेगा। कार्य क्षेत्र में फूड से जुड़ा कुछ कार्य है, लाभ होगा। बिजनेस में भी आज का दिन बहुत ज़्यादा लाभकारी है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ी कमिटमेंट दिखाइए और चीज़ें छुपाना बंद कीजिए, ये दोनों ही थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, ठीक है दिन, शब्दों का चयन अगर अच्छी तरह से करते हैं तो और अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए तो दिन बहुत अच्छा है, आपको मदद भी मिलेगी, कुछ सकारात्मक भी हो सकता है। सेहत, जिनको डायबिटीज़ है दिक्कत रहेगी, पेट के रोग दिक्कत देंगे। सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है आज फिर से, क्रिएटिविटी रहेगी, उसका उपयोग कीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करके विष्णु जी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका टू, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। कर्क कैंसर, बहुत शुभ दिन है, आज अचानक से कुछ लाभ प्राप्त होगा, बहुत सकारात्मकता रहेगी, अपने ऊपर विश्वास बढ़ेगा, अपने फाउंडेशन पर, अपने बेसिक्स पर काम करेंगे, समझ पाएंगे कि प्रॉब्लम कहाँ है, दूरदृष्टि रहेगी, अच्छा दिन है, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अपनी एडिक्शंस पर कंट्रोल पाने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, उपयोग कीजिएगा आज के दिन का। करियर के हिसाब से यहाँ पे भी दिन अच्छा है, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि जो कार्य क्षेत्र के लोग हैं वो कलीग्स हैं, वो आपके फ्रेंड्स नहीं हैं। बिजनेस बहुत अच्छा दिन है, एंटरटेनमेंट से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, चीज़ों को सिंप्लीफाई कर लीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन जो प्रॉब्लम्स आ रही थी बहुत आराम से सॉल्व हो सकती है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, आ, हर चीज़ को कंट्रोल करने का प्रयास मत कीजिएगा। सेहत के हिसाब से आपको पेट के रोग बहुत तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव अत्यंत बली है, आपको प्रयास करना है कि अपने इमोशंस को और समझें, अपने आप को और समझें। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है और विष्णु जी को किसी भी फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका चार, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। चलते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। बहुत ही ज़्यादा लाभकारी दिन है आज। लाभ तो प्राप्त होगा ही, जीवन में एक सकारात्मकता आ जाएगी, जो उलझने थी वो सुलझ जाएंगी और बहुत एक्शन ओरिएंटेड आप रहेंगे। आपको समझ आ जाएगा कि हाँ इस समय जीवन में क्या करना है, और जब व्यक्ति को ये पता चल जाता है, जो क्लैरिटी आ जाती है, वो व्यक्ति को आगे ही लेके जाएगी। गुडविल अपनी इंप्रूव करेंगे, will power आपकी बहुत अच्छी रहेगी। इन्वेस्टमेंट बड़े अमाउंट का मत कीजिएगा, रात के समय शाम के समय धैर्य रखिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, दिन तो ठीक है लेकिन थोड़ा सा एग्रेशन बढ़ सकता है। बिजनेस के हिसाब से तो बहुत शुभ दिन है। हेल्थ केयर से जुड़ा कुछ काम है, दवाइयों से जुड़ा कुछ काम है, लाभ होगा। लव लाइफ, यहाँ पर थोड़ा कमिटमेंट पर काम करना पड़ेगा, एक दूसरे के प्रति चीज़ों को आगे लेके जाना पड़ेगा और वहाँ पे दोनों की ही साइड से कमी दिख रही है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पे कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं दिख रही। हाँ, आपकी तरफ से गुस्सा अचानक से आ सकता है, वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। स्टूडेंट्स, अनिश्चितता भरा दिन दिख रहा है, स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा आज का दिन नेगेटिव है। सेहत के हिसाब से गले के रोग और आंखों के रोग। सर्वाष्टक आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, ऊर्जा बहुत अच्छी रहेगी, उपयोग कीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करके विष्णु जी को मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है पाँच, कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। चलते हैं कन्या यानी कि वर्गों की तरफ। शुभ दिन है, कार्य जो अटक रहे थे पूरे होंगे और अचानक से होंगे, किसी के साथ के साथ भी हो सकते हैं। जो भी आपके कार्य अटक रहे थे आज पूरा प्रयास कीजिएगा कि अपने आप से हो, किसी की सहायता से हो, वो पूरे हो जाएं, क्योंकि आज भाग्य का साथ मिलेगा उनको पूरा करने के लिए। पैसे के लिए अच्छा दिन है, जीवन में बदलाव आएंगे, अच्छे बदलाव आएंगे। इन्वेस्टमेंट के लिए भी आज का दिन अच्छा ही है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं करना, लालच में आकर इन्वेस्टमेंट नहीं करना। करियर के हिसाब से एजुकेशन संबंधित कार्य है, लाभ होगा। बिजनेस में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, आपके दुश्मन आपको हानि पहुंचाने की कोशिश करेंगे। लव लाइफ के हिसाब से इमोशंस थोड़ा अप्स एंड डाउन जा सकते हैं, कंट्रोल कीजिएगा। वैवाहिक जीवन आगे के बारे में सोचिए, छोटी मोटी उलझनों से निकलने का प्रयास कीजिए। स्टूडेंट्स, अच्छा दिन है लेकिन धैर्य रखिए, बहुत कुछ एक साथ करने का प्रयास करेंगे, उसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है आपका, सॉरी सेहत के हिसाब से हृदय संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका धन स्थान अत्यंत बली है, ये अच्छा ही है, धन आएगा। कुटुंब में भी लाभ हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करके विष्णु जी को किसी भी फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है चार, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। तुला लिब्रा, अपने ऊपर फोकस कीजिए, किसी के पीछे मत भागिए। आपको क्या अच्छा लगता है, आपके लिए क्या बेटर है, आपके लिए क्या बेस्ट है, इसी पर फोकस करना है। आ, किसी के पीछे अगर ज़्यादा जाएंगे तो नुकसान आपको ही होगा, वो अपना काम करके निकल जाएंगे और आपको धोखा प्राप्त हो सकता है, आपको नुकसान हो सकता है। अपने स्किल्स पर काम कीजिए, अपने दोस्तों के साथ समय व्यतीत कीजिए जो सच में आपके दोस्त हैं। बहुत कम ही ऐसे लोग होते हैं जिनको आप अपना सच्चा दोस्त कह सकते हैं। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, थोड़ा बचिएगा।
खर्चों पर कंट्रोल कीजिए, खर्चे आपके थोड़े बढ़ते हुए आजकल दिख रहे हैं। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत कुछ और कर सकते हैं लेकिन ध्यान लगाना पड़ेगा। बिजनेस में आज का दिन अच्छा ही दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। वाणी पर कंट्रोल रखिएगा। लव लाइफ बहुत अच्छा दिन है, जो प्रॉब्लम्स चल रही थी कई दिनों से पूरी हो सकती हैं, ठीक हो सकती हैं। नया रिलेशनशिप भी कहीं ना कहीं आगे उसके बारे में भी चीज़ें बढ़ सकती हैं। वैवाहिक जीवन में थोड़ी प्रॉब्लम दिख रही है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा दिन है, कोई एग्जाम आपका पड़ता है अच्छा करेंगे। सेहत के हिसाब से आपको गले के रोग तंग करेंगे, पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका प्रथम स्थानीय अत्यंत बलीय है, ये अच्छा है, ऊर्जात्मक दिन रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। वृश्चिक, दिन अच्छा है लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस सता सकता है, उस पर कंट्रोल कीजिएगा। अध्यात्म की तरफ जाइएगा, कुछ नई शुरुआत करने से पहले डिटेल्स में जाइएगा। सब कुछ हैंडल करने का प्रयास मत कीजिएगा, मल्टीटास्किंग भारी पड़ सकती है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बुरा दिन नहीं है। अपने विचारों पर काम करना पड़ेगा। आपके विचार ठीक है लेकिन जैसा मैंने कहा मल्टीटास्किंग बहुत हो रही है, इसलिए फोकस नहीं लग पाता, तो जो आइडियाज़ आते भी हैं उनका लाभ नहीं उठा पाते। जहाँ तक करियर की बात है, बड़ा कुछ निर्णय मत लीजिएगा, कुछ बड़ा आपको कार्य मिलता भी है, अगर उसके बारे में कॉन्फिडेंट नहीं है सहायता लीजिएगा। ईगो में आकर कार्य खराब कर सकते हैं। बिजनेस के हिसाब से यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है, नुकसान हो सकता है, धोखा भी मिल सकता है। लव लाइफ, लव लाइफ में ठीक है, बस गलत समय पर गलत चीज़ मत बोलिएगा, इसका बहुत कॉन्शियसली ध्यान रखना है। वैवाहिक जीवन, इमोशंस बहुत हावी रहेंगे, उसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, दिन तो अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही दिन में। अगर आपका कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है तो उसमें और अच्छा करेंगे। सेहत की जहाँ तक बात है, एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है, तो पिछले कुछ दिनों से शायद आए, आ ही आपका बारहवां स्थान बली रहा है, तो खर्चों पर कंट्रोल कीजिए, सेहत का भी ओवरऑल ध्यान दीजिए। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका दो, कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत है। धनु यानी कि सेजिटेरियस की तरफ बहुत अच्छा दिन है, क्रिएटिविटी रहेगी, प्लानिंग जो कर रहे थे काम आएगी, लाभ मिलेगा उसमें, और छोटी छोटी चीज़ों से ही कुछ अच्छा प्राप्त कर लेंगे, छोटी छोटी चीज़ों में ही खुशियाँ ढूंढ लेंगे। सकारात्मक दिन है, जो गलतियाँ कर रहे थे वो भी आज ठीक हो सकती हैं। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, जीवन में एक नई ऊर्जा आएगी आज, बहुत सकारात्मक दिन है। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा सा आपको यहाँ पे साहस दिखाना पड़ेगा, आप अपने पॉइंट्स नहीं ढंग से रख पाते। बिजनेस के हिसाब से यात्रा के अचानक से योग बन सकते हैं। लव लाइफ तो अच्छी है आज की, समझेंगे एक दूसरे को, सकारात्मक दिन है। वैवाहिक जीवन, और ना कहना सीखिए, हर जगह हाँ कहना भी आज भारी पड़ सकता है। स्टूडेंट्स, आगे बढ़ने के प्रयास में आप पीछे की चीज़ें भूलते जा रहे हैं, तो थोड़ा बैलेंस लाने का प्रयास कीजिएगा। सेहत के हिसाब से ठीक है दिन, ज़्यादा नकारात्मक नहीं है। सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान अत्यंत बली है, तो ये बता ही रहा है कि दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी की एक बार आरती करनी है कपूर के साथ। शुभ अंक है दो, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। कैप्रिकॉन, बहुत अच्छा दिन है, कुछ नई शुरुआत करने के लिए अच्छा दिन है। एक सकारात्मकता आएगी जीवन में, अपने जीवन पर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, अपने कार्यों पर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और धन के संबंध में भी अच्छा दिन है। जो नकारात्मकता चल रही थी, अगर डिप्रेसिव सा फील कर रहे थे, उन चीज़ों से भी निकलेंगे। अच्छा दिन है आज का, लाभ उठाइएगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, अब बड़ा अमाउंट मत कीजिएगा। अपने कार्यों के बारे में और इन्फॉर्मेशन गैदर करने का दिन है। जहाँ तक करियर की बात है, शुभ दिन है, लाभकारी दिन है, कोई प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं दिख रही, बल्कि अच्छा ही दिन जाएगा। बिजनेस के हिसाब से भी दिन अच्छा ही है। अगर आपका इवेंट से जुड़ा कुछ काम है, मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा कुछ काम है, तो और अच्छा रहेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, एक ही चीज़ कहूँगा कि दिख रहा है कि कोई प्रॉब्लम है, उसको सॉल्व तुरंत कीजिएगा, वेट नहीं करना। वैवाहिक जीवन ओवर थिंकिंग से बचना है। स्टूडेंट्स, थोड़ा सा आपको समय ज़्यादा देना पड़ेगा। आप बाकी चीज़ों पर समय ज़्यादा दे रहे हैं स्टडीज़ को छोड़कर। सेहत के हिसाब से गले के रोग और थायराइड की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक आपका दसवां, हाँ दसवां भाव अत्यंत बली है, तो ठीक है, ये दिन अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ। दिन बहुत लाभकारी है, बहुत लाभकारी, क्योंकि आज अचानक से कुछ बहुत सकारात्मक हो सकता है, चीज़ें आगे बढ़ेंगी, आपको एक ऊर्जा तो अच्छी मिलेगी ही, आपको उस जगह से लाभ मिल सकता है जहां से आप एंटिसिपेट ही नहीं कर रहे थे। जो भी कार्य करेंगे उसमें अधिकतम सफलता ही प्राप्त होगी। आज कुछ इंपॉर्टेंट कार्य अगर आपका है तो उसमें हंड्रेड परसेंट आपको अच्छा रिजल्ट प्राप्त होगा। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। नकारात्मकता से निकलता हुआ आज का दिन आपका दिख रहा है। जहाँ तक करियर की बात है, वाणी पर कंट्रोल रखना है। कुछ ऐसी चीज़ बोल देंगे कड़वी जो अच्छे बनते बनते काम को बिगाड़ सकती है, इस पर ध्यान दीजिएगा। बिजनेस में तो आज का दिन अच्छा ही दिख रहा है। आपका ट्रैवल से जुड़ा कुछ कार्य है, टूरिज्म से जुड़ा कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ, टेक्नोलॉजी का यूज़ थोड़ा कम कीजिए, एक दूसरे को समय दीजिए। वैवाहिक जीवन, अगर प्रॉब्लम दिख रही है कि हाँ ये इशू है, उसको इग्नोर मत कीजिए, उसको सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी अपने सब्जेक्ट्स को लेकर। सेहत का भी दिन आज अच्छा ही है। हाँ, अगर एस्थमा है आपको, सांसों से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है तो दिक्कत बढ़ सकती है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो ये बता रहा है कि दिन बहुत ही अच्छा जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का तीन बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका गोल्डन, भाग्य प्रतिशत नब्बे प्रतिशत। मीन दिन ठीक ठाक है, बस किसी से उलझिएगा मत, बहस मत कीजिएगा। वो एक चीज़ है जो थोड़ा नकारात्मक आपको कर सकती है, अदरवाइज दिन बहुत अच्छा है।
अपनी खुशियाँ, अपने गम किसी से बांटिए, अपने आप को प्यार कीजिए, अपनी ज़रूरतों को पूरा कीजिए। इससे दिन में एक सकारात्मकता आएगी। किसी से भी उलझिएगा मत, क्योंकि वो आपकी ऊर्जा को क्षीण करेंगे। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा दिन नहीं है। आप अपने से बड़ों के साथ बातचीत कीजिए, ऐसे लोगों के साथ बात कीजिए जो आपको पॉजिटिव फील करवाते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा सा अनस्टेबिलिटी आ सकती है, आपकी अपनी ही गलती से कुछ नकारात्मक आपको प्राप्त हो सकता है। बिजनेस, थोड़ा इन्वॉल्वमेंट दिखाइए, पैशनेटली इन्वॉल्व होइए अपने बिजनेस में, अच्छा रहेगा। लव लाइफ के हिसाब से अगर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो सॉल्व हो जाएंगी, लेकिन थोड़ा धैर्य दिखाइए, विश्वास दिखाइए। वैवाहिक जीवन में लड़ाइयाँ झगड़े आज हो सकते हैं। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है, दिन तो ठीक है लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस कम करेगा, तंग करेगा। आ, सेहत के हिसाब से गले के रोग और पेट के रोग, सर्वाष्टक आपका अष्टम भाव आज फिर से अत्यंत बली है। अभी जीवन की अनिश्चितताओं को थोड़ा सॉल्व कर लीजिए। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप डिले कर रहे हैं और वो आपके ऊपर ज़्यादा प्रेशर डाल रही है। थोड़ा लेजीनेस भी आ रहा है आजकल। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। तो ये था बाईस दिसंबर का Rashifal. चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए।